आज हम आप लोगों को राइबोसोम के बारे में बताएंगे, तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। राइबोसोम राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन्स के बने अत्यंत सूक्ष्म कण होते हैं। राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन का मतलब है RNA और प्रोटीन, और RNA का पूरा नाम राइबोन्यूक्लिक एसिड होता है, इसलिए कहा गया राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन्स के बने अत्यंत सूक्ष्म कण होते हैं। इस प्रकार से राइबोसोम RNA और प्रोटीन की बनी हुई घुंडी के आकार की सूक्ष्म संरचनाएं होती हैं, सूक्ष्म कणिकाएं होती हैं। अथवा हम ये भी कह सकते हैं कि राइबोसोम का निर्माण RNA और प्रोटीन से होता है। यानी राइबोसोम कैसे बनता है? RNA और प्रोटीन से बनता है। राइबोसोम की खोज Palade नामक वैज्ञानिक ने सन 1955 ईस्वी में की थी। यानी जो सेल ऑर्गेनल्स राइबोसोम है, इसको 1955 में Palade के द्वारा डिस्कवर किया गया था। यदि पूछा जाए कि राइबोसोम कहाँ पाए जाते हैं या कोशिका में कहाँ पाए जाते हैं, तो बताएंगे कुछ राइबोसोम कोशिका द्रव्य में तैरते रहते हैं, अथवा कहें तो कुछ राइबोसोम साइटोप्लाज्म में पड़े होते हैं, तैरते रहते हैं, और अधिक संख्या में राइबोसोम अंतःप्रद्रव्यी जालिका अथवा Endoplasmic Reticulum की नलिकाओं से चिपके रहते हैं। यानी कुछ कोशिका द्रव्य अथवा साइटोप्लाज्म में पाए जाते हैं और अधिकतर राइबोसोम जो होते हैं वो Endoplasmic Reticulum से चिपके रहते हैं, उसकी दीवारों से चिपके हुए होते हैं। जब मैंने Endoplasmic Reticulum आपको पढ़ाया था तो आपको बताया था कि Endoplasmic Reticulum दो प्रकार की होती है, चिकनी और खुरदरी। जो खुरदरी वाली थी उसमें मैंने बताया था कि राइबोसोम चिपके होते हैं, इसलिए दो जगह पर राइबोसोम कोशिका में पाए जाते हैं, एक तो साइटोप्लाज्म में और दूसरा Endoplasmic Reticulum पर चिपके रहते हैं। इसके अलावा माइटोकॉन्ड्रिया और हरित लवक में भी पाए जाते हैं, यानी माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी राइबोसोम पाया जाता है। मैंने आपको बताया था जब माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ाया था तो उसका जो मैट्रिक्स था उसमें राइबोसोम पाया जाता था। ऐसे ही जब मैंने हरित लवक आपको पढ़ाया था क्लोरोप्लास्ट, तो उसके मैट्रिक्स में भी राइबोसोम पाया जाता है। इसीलिए बताया गया है कि इसके अलावा माइटोकॉन्ड्रिया और हरित लवक में भी राइबोसोम पाए जाते हैं। यदि इसकी संरचना की बात की जाए तो मैंने अभी बताया कि ये अत्यंत सूक्ष्म कण होते हैं। इनका व्यास 150 अंगस्ट्राम से 250 अंगस्ट्राम के बीच में होता है या 250 अंगस्ट्राम तक होता है। और राइबोसोम को केवल इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी से ही देखा जा सकता है, केवल इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी से, इतने सूक्ष्म होते हैं। प्रत्येक राइबोसोम दो उप इकाइयों का बना होता है, यानी हर एक राइबोसोम दो उप इकाइयों का बना होता है, अर्थात टू सब यूनिट का बना होता है। आकार व अवसादन गुणांक के आधार पर राइबोसोम दो प्रकार के होते हैं। अवसादन गुणांक क्या है अभी आपको बताते हैं। तो आकार और अवसादन गुणांक के आधार पर राइबोसोम कितने प्रकार के? दो प्रकार के। पहला सत्तर एस राइबोसोम और दूसरा अस्सी एस राइबोसोम। अब सत्तर के साथ में एस लगा हुआ है, अस्सी के साथ में एस लगा हुआ है, तो एस के बारे में भी अभी आपको बताएंगे और अवसादन गुणांक के बारे में भी बताएंगे। तो पहले जानते हैं सत्तर एस राइबोसोम क्या होते हैं। ये आकार में छोटे होते हैं। जो सत्तर एस राइबोसोम है ये अस्सी एस की अपेक्षा आकार में छोटे होते हैं और इनका अवसादन गुणांक सत्तर एस होता है। इस प्रकार के राइबोसोम प्रोकैरियोटिक जीवों में पाए जाते हैं। मतलब जो सत्तर एस राइबोसोम हैं ये प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में पाए जाते हैं। जैसे कौन कौन से? जीवाणु में या अथवा कह लीजिए कि बैक्टीरिया में। जीवाणु को अंग्रेजी में बैक्टीरिया कहा जाता है। इसमें सत्तर एस राइबोसोम पाया जाता है। जो नील हरित शैवाल होता है अथवा अंग्रेजी में ब्लू ग्रीन एल्गी कहा जाता है, शॉर्टकट में बीजीए कहते हैं। इस पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। तो इसमें भी सत्तर एस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं। यहीं पर आपको बता दें कि जो सत्तर एस राइबोसोम है ये यूकैरियोटिक जीवों के माइटोकॉन्ड्रिया व हरित लवक में भी पाए जाते हैं। देखिए, मैंने अभी आपको बताया कि जो सत्तर एस राइबोसोम है ये प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में पाए जाते हैं, लेकिन जो यूकैरियोटिक होते हैं जीव उनकी कोशिकाओं में तो नहीं पाए जाते हैं, लेकिन उनमें माइटोकॉन्ड्रिया और हरित लवक में सत्तर एस राइबोसोम पाए जाते हैं। कुल मिलाकर के सत्तर एस राइबोसोम प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में पाए जाते हैं, लेकिन यूकैरियोटिक की बात की जाए तो यूकैरियोटिक जीवों या यूकैरियोटिक कोशिकाओं में केवल माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट या कह लीजिए कि हरित लवक में पाए जाते हैं। बस सत्तर एस राइबोसोम पचास एस और तीस एस का बना होता है, यानी दो सब यूनिट का बना होता है, पचास एस और तीस एस। मतलब जो सत्तर एस राइबोसोम है इसकी दो उप इकाइयां होती हैं, एक उप इकाई पचास एस वाली और दूसरी उप इकाई तीस एस वाली। जो पचास एस वाली इकाई है या उप इकाई है ये आकार में बड़ी होती है और जो तीस एस वाली उप इकाई है ये आकार में छोटी होती है और टोपी के रूप में पाई जाती है, जैसे टोपी होती है। अब राइबोसोम का दूसरा प्रकार है अस्सी एस राइबोसोम। तो ये राइबोसोम आकार में बड़े होते हैं, यानी सत्तर एस की तुलना में ये आकार में बड़े होते हैं और इनका अवसादन गुणांक अस्सी एस होता है। इस प्रकार के राइबोसोम यूकैरियोटिक जीवों में पाए जाते हैं। जो यूकैरियोटिक कोशिकाएं होती हैं उनमें इस प्रकार के राइबोसोम यानी अस्सी एस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं। यूकैरियोटिक जीव यानी जो जितने भी उच्च श्रेणी के जीव होते हैं, जितने भी उच्च श्रेणी के पौधे हैं, उच्च श्रेणी के जंतु हैं, वो सभी यूकैरियोट कहलाते हैं। तो उनमें अस्सी एस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं। अस्सी एस राइबोसोम में भी दो उप इकाइयां होती हैं। जो बड़ी वाली उप इकाई होती है वो 60 एस होती है, जो छोटी वाली उप इकाई होती है वो 40 एस होती है। यानी छोटी वाली सब यूनिट 40 एस, बड़ी वाली सब यूनिट 60 एस होती है, जो 80 एस में होती है। आपको यहीं पर बता दें कि इन संख्याओं को 60 प्लस 40 यानी 60 एस प्लस 40 एस बराबर 100 एस वाली गणित वाली दृष्टि से नहीं देखना चाहिए। ये गणित वाले दृष्टि से इसमें कोई भी नियम नहीं लगेगा, क्योंकि ये अलग-अलग यूनिट होती हैं, इसलिए इसमें गणित का जोड़ मत लगाइएगा। अच्छा, अभी राइबोसोम के दोनों प्रकारों के बारे में मैंने आपको बताया, जिसमें अवसादन गुणांक शब्द आया था, इसके बारे में जान लेते हैं कि अवसादन गुणांक क्या है। इसके बाद में जो ये 80 के साथ एस लगा हुआ है, 70 के साथ एस लगा हुआ है, इसके बारे में जानेंगे। देखिए मेरी भाषा में इसको समझिए कि अवसादन गुणांक क्या है। तो राइबोसोम के अध्ययन के लिए, उसके स्टडी के लिए एक विशेष यंत्र का प्रयोग किया गया और उस यंत्र का नाम मैंने क्या बताया, अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज होता है। उस यंत्र का नाम अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज है, जिस यंत्र से राइबोसोम का अध्ययन किया गया। और राइबोसोम के घोल को विशेष प्रकार की नलियों में डालकर जब तेजी से घुमाया गया, मैंने बताया बिजली की सहायता से तेजी से घुमाया गया नलियों में, नलियों में डाल करके, तो विभिन्न आकारों के जो राइबोसोम थे, कोई छोटा था कोई बड़ा था, अलग-अलग आकारों के जो राइबोसोम थे वे भिन्न-भिन्न गति से नली की तली पर बैठ जाते हैं और इसी गति को अवसादन गुणांक कहा जाता है या Sedimentation Constant कहा जाता है। और इस अवसादन गुणांक को जो मापने की इकाई होती है उसे स्वेडबर्ग यूनिट कहा जाता है। अवसादन गुणांक को मापने की इकाई को क्या कहते हैं, स्वेडबर्ग यूनिट कहते हैं, जिसे एस चिन्ह से प्रदर्शित किया जाता है। और यही एस चिन्ह 80 एस जो लिखा गया था, 70 एस लिखा गया था, यानी 80 के साथ में एस जो लगा था, 70 के साथ में जो एस लगा था, ये वही एस है, यानी स्वेडबर्ग यूनिट होता है। एस का पूरा नाम क्या है, स्वेडबर्ग यूनिट होता है। और स्वेडबर्ग यूनिट है क्या, तो अवसादन गुणांक को मापने की इकाई होती है, इकाई मात्रक होता है। आपको यहीं पर बता दें कि प्रोटीन संश्लेषण के समय या प्रोटीन बनने के समय अनेक राइबोसोम एक साथ मिलकर एक श्रृंखला बना लेते हैं, एक चेन बना लेते हैं, उसे पॉलीराइबोसोम कहा जाता है अथवा पॉलीसोम कहा जाता है। यानी जब कई राइबोसोम आपस में मिल जाते हैं, एमआरएनए के साथ लगकर एक श्रृंखला बना लेते हैं, एक चेन का निर्माण कर लेते हैं, तो उसे पॉलीराइबोसोम कहा जाता है या पॉलीसोम कहा जाता है। अगर पूछा जाए तो बता देंगे। फिर जानते हैं ribosome के कार्य या function of ribosome के बारे में। तो राइबोसोम की सहायता से प्रोटीन संश्लेषण की क्रिया पूर्ण होती है। कहने का मतलब यह है कि प्रत्येक राइबोसोम जो होता है, यानी राइबोसोम का मुख्य कार्य प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना होता है और यह क्रिया राइबोसोम में ही संपन्न होती है। या कहें तो कोशिका के सभी प्रोटीन और एंजाइम का संश्लेषण राइबोसोम के द्वारा ही होता है। इसीलिए राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है। अगर पूछा जाए कि राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री क्यों कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर प्रोटीन का संश्लेषण होता है। संश्लेषण माने बनना, यानी प्रोटीन यहीं पर बनती है और जो चीज जहाँ पर बनती है उसको उसी के नाम से जाना जाता है, इसलिए इसका नाम प्रोटीन फैक्ट्री हो गया। क्योंकि यहाँ पर प्रोटीन बनती है, प्रोटीन फैक्ट्री हो गया। डबल रोटी बनती तो डबल रोटी फैक्ट्री हो जाती, ब्रेड बनती तो ब्रेड फैक्ट्री हो जाती। चूंकि यहाँ पर प्रोटीन का निर्माण हो रहा है इसलिए प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है। आशा है आप सभी लोगों को राइबोसोम अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।